गुड मॉर्निंग सेवेंथ क्लास बच्चों, यहाँ पर हमारे सिक्स चैप्टर हिस्ट्री का स्टार्ट कर दिया गया था। चैप्टर के पार्ट का नाम जो था आपके, वो नगर व्यापारी और शिल्पी जन था। यहाँ पर बेटे पेज नंबर टू पर हम प्रशासनिक केंद्र को पढ़ रहे थे इसके अंतर्गत। आप लोग अपनी पेंसिल को अपने हाथ में रख लें, पेज नंबर आपके सेवेंटी सिक्स निकाल लें। यहाँ पर बच्चों आपके द्वारा जो अध्ययन किया जा रहा है वो मैं फिर से स्टार्ट कर रही हूँ प्रशासनिक केंद्र से। अध्याय दो में आपने चोल वंश के बारे में पढ़ा था, काफ़ी डिटेल के अंदर हमारे द्वारा उस वंश के बारे सामान्य जानकारियाँ ली गई थी। हम अपनी कल्पना के घोड़ों को दौड़ा सवार घोड़ों पर सवार होकर चोल राजाओं की राजधानी तंजावुर, जो उनकी राजधानी का नाम था तंजावुर, जो कावेरी नदी पर स्थित थी, जैसा कि वह एक हज़ार वर्ष पहले था, की यात्रा पर हम चलते हैं। वर्ष के बारह महीने बहने वाली कावेरी नदी सुंदर नगर के पास में बहती है। मतलब तंजावुर जो शहर था, जो नगर था, किसका, चोल राजाओं की राजधानी थी, वो कावेरी नदी के किनारे, कावेरी नदी उसके किनारे से या उस शहर से, उस नगर से बहती थी। राजा राज राज चोल द्वारा निर्मित राजराजेश्वर मंदिर की घंटियाँ बजती हुई इस नगर में सुनाई देती हैं। ये मतलब राजराजेश्वर जो मंदिर था, हमने इसके बारे में डिटेल में पढ़ा था। काफ़ी बड़ा मंदिर था ये साउथ का, और इसका जो गुंबद था वो काफ़ी ऊंचाई लिए हुए है। उसकी जानकारी हमने सेकेंड चैप्टर में पढ़ी थी। यहाँ हम केवल उस तंजावुर शहर के बारे में, नगर के बारे में कुछ जानकारियाँ और ले रहे हैं, जिसके अंतर्गत राजराजेश्वर मंदिर की घंटियाँ जो पूरे नगर में सुनाई देती थी। लोग नगर के वास्तुकार कुंजर मल्लल राजराज पेरुथच्चन की वास्तुकला की प्रशंसा करते हुए नहीं थकते हैं। लोग से मतलब है उस क्षेत्र में रहने वाले लोगों के द्वारा वो जो मंदिर का मैप था जिस वास्तुकार के द्वारा बनाया गया था, उसका नाम आप लोग नोट कर लेना। उस वास्तुकार का नाम कुंजर मल्लल राजराज पेरुथच्चन था। और हमें कैसे पता लगा कि इस वास्तुकार का नाम हमारे द्वारा जब आ, हमारे द्वारा जब उस मंदिर का विस्तृत रूप से अध्ययन किया जाता है बच्चों, तो वहाँ पर हमने देखा कि उस वास्तुकार का नाम हमें इसलिए पता है क्योंकि उसने गर्व से अपने नाम को मंदिर की दीवार पर उत्कीर्ण किया हुआ है। मंदिर के भीतर एक विशाल शिवलिंग भी स्थापित किया गया है। इस मंदिर के अलावा नगर के अनेक राजमहल भी थे जिसमें कई मंडप बने हुए थे। ये हम पूरे तंजावुर जो पूरी रा, चोल राजाओं की राजधानी थी, सबसे पहले पैराग्राफ में हमने राजराजेश्वरम मंदिर के बारे में बात की। अब उस मंदिर के अलावा भी बहुत सारे ऐसे राजमहल कार्य थे जिनका हम अध्ययन कर सकते हैं तंजावुर शहर के अंतर्गत।
इस मंदिर के अलावा नगर में अनेक राजमहल हैं, जिसमें अनेक मंडप बने हुए हैं। राजा लोग इन मंडपों में अपना दरबार लगाते हैं। यहीं से वे अपने अधीनस्थों के लिए आदेश भी जारी करते हैं। नगर में सैन्य शिविर भी बने हुए हैं। इसके अलावा और जानकारी दे रहे हैं, जहाँ पर तंजावुर नगर के बाजारों से संबंधित जानकारी आपको मिलेगी। नगर उन बाजारों की हलचल से भी भरा हुआ था, जहाँ पर अनाज, मसालों, कपड़ों और आभूषणों की बिक्री की जाती थी या हो रही है। नगर के लोग जल की आपूर्ति कुओं और तालाबों से करते थे। मतलब वैसे तो कावेरी नदी यहाँ पर बहती थी, उसके पानी की जगह कुओं और तालाबों के पानी को पीने के लिए काम में लेते थे, जल की आपूर्ति के रूप में प्रयोग करते थे। लाइन नोट कर लेना, नगर के लिए जल की आपूर्ति कुओं और तालाबों से होती थी। तंजावुर और उसके निकटवर्ती नगर उरैयूर के सालिय बुनकर मंदिर के उत्सव के लिए झंडे, झंडियाँ बनाने का कपड़ा, राजा और अभिजात वर्ग के लिए बढ़िया सूती वस्त्र और जनसाधारण के लिए मोटा सूती वस्त्र तैयार कर रहे हैं। यहाँ से कुछ दूरी पर स्वामी मलाई में स्थापित अथवा मूर्तिकार उत्तम कांस्य मूर्तियाँ तथा लंबे सुंदर घंटा धातु के दीपों को बना रहे हैं। ये सारी जानकारी हमें तंजावुर की मिली है, जिसके अंतर्गत वहाँ का मंदिर जो फेमस मंदिर था, आज भी जिसके अस्तित्व पाया जाता है। दूसरे नंबर पर उस नगर में पाए जाने वाले अनेक राजमहलों की जानकारी, जिसमें सैन्य शिविर भी सम्मिलित होते थे। और तीसरा वहाँ के बाजारों की स्थिति, जहाँ क्या-क्या माल बिकता था और कोई व्यक्ति क्या कार्य करता हुआ दिखाया गया है, वो सब हमारे द्वारा यहाँ पर पढ़ा गया है। बेटे आगे बढ़ रहे हैं हम, मंदिर नगर और तीर्थ केंद्र। ये हमने प्रशासनिक केंद्र के अंतर्गत पढ़ा था, क्योंकि चोल राजाओं की राजधानी ये तंजावुर थी और तंजावुर शहर जो था वो एक फेमस शहर था प्रशासनिक दृष्टि से। दूसरे नंबर पर हम पढ़ रहे हैं बेटा मंदिर नगर। मंदिर नगर मतलब वो नगर जो मंदिर स्थित होने के कारण फेमस हुआ है या तीर्थों का केंद्र है। तंजावुर भी इसका एक उदाहरण है, क्योंकि तंजावुर में भी राज राजेश्वरम मंदिर जो था, राज राज के द्वारा, जो महाराजा राज राज के द्वारा बनाया गया था, वो बहुत ही फेमस मंदिर था। तो एक तरह से मंदिर नगर का उदाहरण तंजावुर भी हम कह सकते हैं। तंजावुर एक मंदिर नगर का भी उदाहरण है। मंदिर नगर नगरीकरण का एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रतिरूप प्रस्तुत करते हैं। कैसे करते हैं नगरीकरण का प्रतिरूप? नगरीकरण नगरों के विकास की प्रक्रिया होती है। लाइन नोट करो बेटा यहाँ से आप लोग। मंदिर नगर नगरीकरण का एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रतिरूप प्रस्तुत करता है। नगरीकरण जो होता है वो नगरों के विकास की प्रक्रिया को कहते हैं। अब ये मंदिर किस तरह से नगरीकरण में सहायक होते हैं वो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर देखो, आप ध्यान से सुनना और समझने का प्रयास करना। मंदिर अक्सर समाज और अर्थव्यवस्था दोनों के लिए ही अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं।
आप डेली घर में बड़े बुजुर्ग, मम्मी आपकी नियमित रूप से मंदिर में जाती हैं? मतलब एक ऐसा स्थान जहाँ पर नियमित रूप से व्यक्ति जाना पसंद करता है। मंदिर अक्सर समाज और अर्थव्यवस्था दोनों के लिए ही अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। पहले मैं समाज के लिए बता रही हूँ, फिर अर्थव्यवस्था का अपने आप ही वहाँ पर प्रयोग होगा या मतलब आर्थिक क्रियाएँ वहाँ पर संचालित होती आपको दिखाई देंगी। शासक जो राजा होता है, विभिन्न देवी देवताओं के प्रति अपने भक्ति भाव को दर्शाने के लिए मंदिर बनाते थे। वे मंदिरों को भूमि और धन अनुदान देते रहते थे, जिससे उनकी आय में धार्मिक, जिससे उनकी, जिससे जिनकी आय से जो मंदिरों को भूमि दान में मिलती थी या धन अनुदान के रूप में प्राप्त होता था, उस धन से धार्मिक अनुष्ठान विधि विधान से संपन्न किए जाते थे मंदिरों में। तीर्थयात्री भी आते रहते थे मंदिरों में। पुरोहित पंडितों को भोजन भी कराया जाता था और पर्वोत्सव मनाए जाते थे। मंदिर के दर्शनार्थी भी दान दक्षिणा किया करते थे। तो मंदिरों को चारों तरफ से धन दौलत की प्राप्ति हुई। राजाओं के द्वारा मंदिरों का निर्माण कराया गया। धन, भूमि आदि वो बार बार उधार देते, उधार नहीं सॉरी अनुदान देते रहते थे। इसी तरह से तीर्थयात्री आते थे तो वो भी मंदिरों में दान पुण्य करते थे। पंडित, पुरोहित पंडितों को वो भोजन कराना, उनको दान दक्षिणा देना। इसके अलावा जो होते थे वहाँ रहने वाले लोग मंदिरों के आसपास के, वो भी काफ़ी अधिक दा, दान पुण्य या दान दक्षिणा दिया करते थे। इन सब दान दक्षिणाओं की सहायता से मंदिर के प्रत्येक धार्मिक अनुष्ठान विधि विधान से संपन्न होते थे और पर्वोत्सव बहुत ही उत्साह के साथ मनाए जाते थे। आगे बढ़ते हुए हम पढ़ते हैं बेटा यहाँ पर पेज नंबर आपके सेवेंटी सेवन पर। ऊपर वाला जो बॉक्स बना हुआ है और उसमें जो तांबे की प्रतिमा दिखाई गई है उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगी। पहले इसके नीचे जो लिखा हुआ मैटर है मंदिर से रिलेटिव, उसका हम अध्ययन करते हैं जिससे हमारा क्रम बना रहे। मंदिर के कर्ता धर्ता मंदिर के धन को व्यापार और साहूकारी में लगाते थे। ये एक बहुत बड़ी विशेषता है बेटा। मंदिरों में इतना जो धन आता था उसको मंदिर के जो कर्ता धर्ता होते थे, मंदिर के पुजारी पंडित जो होते थे, वो उस धन को व्यापारिक क्रियाओं में लगा देते थे, साहूकारी में लगा देते थे, ब्याज बट्टे पे चला देते थे उस धन को। शैने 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 मतलब धीरे धीरे समय के साथ साथ बड़ी संख्या में पुरोहित, पुजारी, कामगार, शिल्पी, व्यापारी आदि मंदिर तथा उसके दर्शनार्थियों और तीर्थयात्रियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए मंदिर के आसपास ही बसते चले गए थे। इस प्रकार मंदिर के नगरों का विकास हुआ था। मंदिरों, मंदिर नगर से नगरीकरण हुआ।
कैसे ये प्रोसेसिंग पूरी इस तरह से संपादित की गई थी। आगे बढ़ रहे हैं इसी में, इसी रीति से मंदिरों के चारों ओर अनेक नगरों का भी आविर्भाव हुआ था, जैसे मध्य प्रदेश के भील स्वामिन, भीलसा या विदिशा और गुजरात में सोमनाथ का मंदिर। अन्य कुछ महत्वपूर्ण मंदिर नगर तमिलनाडु में कांचीपुरम और मदुरै तथा आंध्र प्रदेश में तिरुपति को है। तिरुपति बालाजी का जो मंदिर है बेटा आंध्र प्रदेश के और ये मदुरै की सीमा पर, इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि यहाँ पर एशिया का सर्वाधिक चढ़ावा आता है। यहाँ दान करने के लिए दान से प्राप्त हुआ जो धन होता है वो सिक्के जो होते हैं, सिक्कों को गिना नहीं जाता है, बल्कि उसको तोल कर तोला जाता है और तोल के आधार पे बता दिया जाता है कि ये कितना आ, कितने इतने किलो के हैं तो इतने सिक्के हैं ये, या इतना इसमें धन है। तो इस तरह से मंदिर जो थे कितने धन संपदा से परिपूर्ण थे ये आप समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हुए बताती हूँ मैं, तीर्थ स्थल भी धीरे धीरे नगरों के रूप में विकसित हो गए थे। वृंदावन जो उत्तर प्रदेश में पाया जाता है, तिरुवन्नमलाई जो तमिलनाडु में पाया जाता है, ऐसे नगरों के दो उदाहरण हैं। अजमेर राजस्थान में आपने नाम सुना होगा अपने अजमेर का, पुष्कर, नसिया जी, दरगाह मोइनुद्दीन चिश्ती की। इसके अलावा बोर्ड ऑफिस आपका, बहुत सारी ऐसे ना केवल धार्मिक नगरी है अजमेर, बल्कि शैक्षणिक नगरी भी अजमेर को माना जाता है। अजमेर जो राजस्थान में पाया जाता है, बारहवीं शताब्दी में चौहान राजाओं की राजधानी था और आगे चलकर मुगलों के शासनकाल में वह सूबा मुख्यालय बन गया था। यह नगर धार्मिक सह अस्तित्व का एक उत्कृष्ट उदाहरण प्रस्तुत करता है। सुप्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, नाम नोट कर लें बेटा, ये अजमेर में जो दरगाह पाई जाती है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की पाई जाती है। यह बारहवीं शताब्दी में बस गए थे और उनके दर्शनार्थी और जो श्रद्धालु होते थे सभी, पेज चेंज कर लें अपना, पंथों और मतों के हुआ करते थे, विभिन्न पथों पंथों और मतों के हुआ करते थे। ये जो मोइनुद्दीन चिश्ती थे बेटा, ये आपके सूफी संत थे। इन्हें हम मोमडन नहीं कह सकते, ना हम इन्हें हिंदू कह सकते थे। ये सभी धर्मों के प्रति समान सद्भाव की भावना रखते थे और जो इनके अनुयायी होते थे वो सभी पंथों से रिलेटिव होते थे। पंथ मतलब विभिन्न धर्मावलियों से संबंधित हुआ करते थे। अजमेर के पास में ही पुष्कर सरोवर है, जहाँ पर प्राचीन काल से ही तीर्थयात्री आते रहे हैं। आपके द्वारा आपको अच्छे से पता है, ब्रह्मा जी का मंदिर, रंग जी का मंदिर, यहाँ पुष्कर की विशेषता है। पुष्कर सरोवर एक पवित्र सरोवर की तरह से माना जाता है। हमारे धार्मिक अनुष्ठान जब संपादित होते हैं तो पुष्कर सरोवर में स्नान को विशेष महत्व दिया जाता है।
फिर से अपने पेज नंबर एक बैक पर आ जाओ। यहाँ पर आपने देखा होगा एक चित्र बना हुआ था, इसके ऊपर एक मूर्ति है, ये विष्णु भगवान की मूर्ति है बेटा। विष्णु भगवान ने जब कालिया नाग को, कालिया नाग जो था वो यमुना नदी को जहरीला बना रहा था और पूरी यमुना नदी पर अपना आधिपत्य जमा कर बैठ गया था। जब त्रेता युग के अंदर भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था तो इन्होंने इस कालिया नाग को अपने उस पर नियंत्रण में कर लिया था। तो उस समय कालिया पर नियंत्रण करने के कारण जो दृश्य दिखाया गया है वो इस मूर्ति में दिखाया गया है। ये जो नाग के रूप में, नाग के फन के ऊपर मूर्ति पर दिखाई दे रहे हैं, ये भगवान श्री कृष्ण हैं जो नृत्य कर रहे हैं इस कालिया नाग के फन के ऊपर और उसकी पूंछ को इनके हाथ के द्वारा पकड़ा हुआ है। यहाँ बेटा अपन इसके बारे में पढ़ रहे हैं। ये मूर्ति जो है कांसे की बनी हुई है। कांसा एक पवित्र धातु माना जाता है। भगवान की मूर्तियाँ, भगवान के घंटे, बर्तन बनाने में जनरली इसका प्रयोग किया जाता है। मंदिर हमारे देश के लिए एक अभूतपूर्व वास्तुकला थी या अभूतपूर्व शक्ति, धन, संपदा, वैभव और हमारी भावना जो ईश्वर के प्रति होती है उसका प्रतीक होते थे। उसमें हम हर सुंदर और पवित्र चीज़ को रखना चाहते थे और जो मूर्तियाँ बेसिकली बनाई जाती थी वो कांसे की होती थी। थोड़ी जानकारी हम इस चैप्टर के अंतर्गत, ये जो बॉक्स दे रखा है इसके अंतर्गत पढ़ते हैं बेटा। कांसा एक मिश्र धातु होती है जो तांबे और रांगे, रागे से मतलब टीन, टिन जो होता है, के मेल से बनती है। नोट कर लो, कांसा मिश्र धातु एक नंबर का क्वेश्चन होता है। और किसका मिक्सिंग होती है ये? तांबा और रागे का, टिन का। घंटा धातु के, घंटा जो घंटा बजता है ना, घंटा मंदिर में घंटे बजाते हो, घंटा धातु के रागे का अनुपात किसी भी अन्य किस्म के कांसे में से अधिक होता है। ये घंटे जैसी ध्वनि भी उत्पन्न करता है। चोलकालीन कांस्य मूर्तियाँ अध्याय दो में हम देखेंगे, लुप्त मोम तकनीक से बनाई जाती थी। अब ये लुप्त मोम टेक्निक क्या हो गई? मूर्ति बनाने का एक तरीका। पढ़ें इसमें क्या दे रखा है। इस प्रविधि के अंतर्गत सर्वप्रथम मोम को एक प्रतिमा बनाई जाती थी। मोम से बनाते थे सबसे पहले प्रतिमा। इसे चिकनी मिट्टी से पूरी तरह लीप कर सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था। मोम को जो मूर्ति बनाई जाती थी मोम की, उस पर चिकनी मिट्टी लपेट दी जाती थी बेटा। और जब वह पूरी तरह से सूख जाती थी चिकनी मिट्टी, तो उसे गर्म किया जाता था और उसके बाद मिट्टी के आवरण में एक छोटा सा छेद बनाकर उस छेद के रास्ते से सारा मोम पिघला कर बाहर निकाल लिया जाता था। फिर चिकनी मिट्टी के खाली सांचे में उसी छेद के सहारे पिघली हुई धातु को भर दिया जाता था। ये जो कांसा होता था ना, मिश्र धातु, इसको भर दिया जाता था। और जब धातु भी ठंडी हो जाती थी, ठोस हो जाती थी, तो चिकनी मिट्टी के आवरण को सावधानी पूर्वक हटा दिया जाता था। इसमें से निकली प्रतिमा को साफ करके चमका दिया जाता था। इस तरह की टेक्निक द्वारा हमारे उस समयावधि में कांसे की मूर्तियाँ तंजावुर में बनाई जाती थी या साउथ में बनाई जाती थी। आज के लिए बच्चों इतना ही। Thank you बेटा।